की जो वैकेंसी निकाली गई है ये है टाटा पावर की तरफ से। गाइस टाटा पावर जो कंपनी है ये टाटा का ही ग्रुप है और टाटा अलग अलग क्षेत्र में वर्क करता है, जैसे Tata motor, Tata communication, Tata power, इसी तरीके से गाइस टाटा स्टील, बहुत अलग अलग फील्ड में ये वर्क करता है। टाटा पावर की तरफ से freshers के लिए रिक्रूटमेंट बहुत अच्छी निकाली गई है। साथ में देखिए ये इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक के क्षेत्र में वर्क करती है ये कंपनी। यहाँ पर हमारी इलेक्ट्रिकल स्टूडेंट हो गई या मैकेनिकल हो गए, सिविल वाले हो गए, सभी की रिक्वायरमेंट रहती है, क्योंकि आप सभी जानते हैं हर इंजीनियर की हर जगह जरूरत रहती है। साथ ही गाइस ये मुंबई महाराष्ट्र में इसका मेन ऑफिस है, मेन हेड ऑफिस, बट इसकी जो आप लोग देख पा रहे हैं लोकेशन अलग अलग रहेंगी। इस वैकेंसी में ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। आप इंडिया में कहीं से भी बिलोंग करते हैं, आप सभी अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही देखिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो diploma student, I T I student और ग्रेजुएट स्टूडेंट। यहाँ पर ग्रेजुएट की बात करें तो दो तरीके से, एक होते हैं नॉन टेक्निकल वाले, दूसरे होते हैं टेक्निकल वाले। तो जो हमारे टेक्निकल वाले हैं जैसे बी ई हो गया या फिर बीटेक हो गया, दोनों एलिजिबल हैं। अब नॉन टेक्निकल वाले जो है वो उनकी अलग अलग है, उनकी डिपेंड करती है किस आधार पर आपकी वैकेंसी निकाली गई है। जैसे फाइनेंस में निकाली गई है तो फाइनेंस वाले, सेल्स में निकाली गई है तो नॉर्मल बी ए बी ए वाले अप्लाई कर सकते हैं, बी एस सी वाले कर सकते हैं। तो नॉर्मली नॉन टेक्निकल वाले भी यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। वो डिपेंड करता है आपकी किस तरीके की प्रोफाइल है। तो चलिए गाइस यहाँ पर आप लोगों को अप्लाई करना है। अप्लाई की लिंक बाकी आप लोगों को देखिए इसके मेन साइट पर चले जाना है। गाइस आप जब इसकी मेन साइट पर जाएंगे तो इस तरीके का टैब ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आप सभी को क्या करना है, कैरियर सेक्शन में जाना है। इसके कैरियर सेक्शन में जाएंगे तो दो टैब ओपन होंगे। देखिए मैं ओपन होंगे, पहला है अपॉर्चुनिटी, दूसरा है फ्रेशर। तो जो हमारे अपॉर्चुनिटी वाला यहाँ पर है, अपॉर्चुनिटी वाले में आप लोग क्लिक करेंगे तो सारी वैकेंसी आएंगी, फ्रेशर वाले में क्लिक करेंगे तो freshers की आएंगी। मैं फ्रेशर में freshers की अपॉर्चुनिटी देखने के लिए मिल जाएगी। उसके बाद देखिए सेकंड आप लोगों को करना है यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी। एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी पर आप लोग क्लिक करेंगे तो एक न्यू टैब और ओपन होगा जो आप लोग स्क्रीन पर देख पाएंगे। इस तरीके का टैब ओपन हो जाएगा। यहाँ पर दो ऑप्शन आ जाएंगे, पहला है स्टार्ट का, दूसरा है रीसेट का। तो आप लोगों को क्लिक करना है वो है स्टार्ट। स्टार्ट वाले जो बटन पे आप लोग क्लिक करेंगे तो एक आप लोगों के सामने सारी वैकेंसी का पूरा जो है पी डी एफ ओपन हो जाएगा। जैसे कि आप सभी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, एकदम लेटेस्ट अपॉर्चुनिटी आपको देखने के लिए मिलेगी। देखिए लेटेस्ट किस तरीके से है, देखिए उन्नीस जुलाई को ये ये जो है सारी वैकेंसी आप लोगों की आई है। ये देखिए ये है अठारह को आई है, ये चौदह को। तो आप लोगों के लिए एकदम freshers के लिए वैकेंसी है। सबसे पहली जो वैकेंसी आ रही है यहाँ पर देखिए जो हमारी आ रही है जी ई टी की, जी ई टी पोजीशन रहने वाली है, मतलब ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग। ये प्लांट आप लोग का रहेगा आप सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं जो ग्रेजुएट इंजीनियर है। ग्रेजुएट इंजीनियर के लिए अब यहाँ पर सबसे मेन पार्ट ये है, जो आप लोगों का यहाँ पर कुछ भी नहीं दिया गया कि टेक्निकल अप्लाई करेंगे या नॉन टेक्निकल, तो जो ग्रेजुएशन किए हुए वो सभी अप्लाई करना, लेकिन जो टेक्निकल वाले होंगे उनको टेक्निकल क्षेत्र दिया जाएगा, नॉन टेक्निकल वालों को नॉन टेक्निकल। तो ये मेनली यहाँ पर रहने वाला है क्राइटेरिया। उसके बाद है सेल्स एग्जीक्यूटिव। अब गाइस सेल्स एग्जीक्यूटिव में जैसे बी ए हो गया, बी ए वाले नॉर्मली अप्लाई कर सकते हैं, नॉन टेक्निकल ग्रेजुएशन वाले अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर डिप्लोमा वाले भी अप्लाई कर सकते हैं नॉन टेक्निकल प्रोफाइल के लिए। यहाँ पर कई सारी निकाली गई हैं, जैसे चैनल सेल्स एग्जीक्यूटिव, ये सभी सेल्स के डिपार्टमेंट है। अगर आप सेल्स में जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं। सुपरवाइजरी ट्रेनिंग, देखिए सुपरवाइजरी के लिए वैसे तो ज्यादातर जो एक्सपीरियंस वाले लिए जाते हैं वन ईयर, लेकिन यहाँ पर जो है ट्रेनिंग की पोस्ट निकाली जा रही है, तो बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे, वो भी डिप्लोमा कैंडिडेट और ग्रेजुएट कैंडिडेट, बीई बीटेक वाले भी, बीए बीएससी वाले भी, ठीक है। अब उसके बाद ये है मेंटेनेंस में, देखिए सुपरवाइजर ट्रेनिंग की मेंटेनेंस में अलग अलग में अप्लाई करना, ऐसा मत करना कि सभी अप्लाई कर दो। देखिए कैसे अप्लाई करना है, जो आप लोग अगर मान लीजिए मैकेनिकल ब्रांच से हैं, सिविल से हैं, या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स से हैं, या फिर आप लोग जो है सी एस ब्रांच से हैं, ये तो होती है हमारी कोर ब्रांचेस, ठीक है। कोर कोर ब्रांचेस वाले जो स्टूडेंट है वो करेंगे सुपरवाइजरी ट्रेनिंग के लिए डिप्लोमा वाले, और जो हमारे ग्रेजुएट वाले हैं वो जी ई टी के लिए। अब मान लीजिए कोई दूसरी ब्रांच है जो इनसे रिलेवेंट है, जैसे आप लोगों को मैं बता दूं मेंटेनेंस में जो भी स्टूडेंट जाना चाहते हैं डिपार्टमेंट में सभी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर ऑल ब्रांचेस एलिजिबल है, ऑल ब्रांच यहाँ पर अप्लाई कर सकती हैं। इसी तरीके से नेक्स्ट यहाँ पर एसोसिएट की निकाली गई है फाइनेंस में, बट यहाँ पर फाइनेंस वाले अप्लाई कर पाएंगे। अब यहाँ सुपरवाइजरी ट्रेनिंग की है, यहाँ भी अप्लाई कर सकते हैं डिप्लोमा बीई बीटेक। अब आता है लीड एसोसिएट, इसमें जो है एक साल का एक्सपीरियंस चाहिए होगा लीड एसोसिएट में, ठीक है। सुपरवाइजरी ट्रेनिंग, यहाँ पर भी फ्रेशर अप्लाई करेंगे, डिप्लोमा हो गया, ग्रेजुएट हो गया, दोनों अप्लाई कर सकते हैं। ऑपरेशन में, ऑपरेशन में तो आप लोग डिप्लोमा वाले जरूर अप्लाई करेंगे। यहाँ पर जो है नॉन टेक्निकल प्रोफाइल अप्लाई मत करना, क्योंकि ये टेक्निकल वालों की है, ओनली ऑन टेक्निकल की, ठीक है। यहाँ पर डिप्लोमा, I T I और आप लोग की ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन में जैसे बी ई हो गया या फिर बीटेक हो गया, ये अप्लाई करेंगे। क्योंकि गाइस ऑपरेटर की जब भी जॉब निकाली जाती है तो उसके लिए टेक्निकल वाले स्टूडेंट्स को हायर किया जाता है। तो ये तो आप लोगों की सारी जॉब्स अपडेट है। अब अप्लाई किस तरीके से करना है, मान लीजिए हमें इस पे अप्लाई करना है, हम इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद एक न्यू टैब ओपन होगा, उसके बाद आप सभी को यहाँ पर अप्लाई साइन दिखेगा, अप्लाई पे क्लिक कर देना। अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो एक फॉर्म ओपन होगा जहां पर आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना होगा।
अगर आप सभी ने रजिस्ट्रेशन पहले से कर रखा है तो आपको दोबारा करने की जरूरत नहीं है। जैसे देखिए रजिस्ट्रेशन में first name, second name, last name और पासवर्ड, ईमेल आईडी यहाँ पर डालना है, रिपीट ईमेल आईडी, ये सारी चीजें डालने के बाद आप लोग यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर देंगे। जैसे ही गाइस आप सभी यहाँ पर पूरा फॉर्म फिलअप कर देंगे तो एक और फॉर्म ओपन हो जाएगा। उस फॉर्म में आप लोग की इंफॉर्मेशन, साथ में परमानेंट एड्रेस, आपके पास एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस डालना, फ्रेशर है तो एन ए डाल देना, या फिर आप लोग जीरो ईयर एक्सपीरियंस डाल सकते हैं, सी टी सी यहाँ पर जीरो डाल देना। ये सारी चीजें आप लोग डालने के बाद फॉर्म फिलअप कर देना। अगर